जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत आप सभी का success World MCQ चैनल पर। तो चलिए आज आपका One Liner Static Gk का क्लास सत्रह चलेगा। और फ्रेंड्स, अगर आप लोग Bihar police constable exam, Bihar police driver या बिहार दरोगा पीटी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों को अभी से इस क्लास को पाँच मिनट जरूर देना है, डेली सुबह पाँच बजे, और यही पाँच मिनट आपको आगे चलकर एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेगा। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए आज आप लोगों का प्रश्न संख्या इकतीस से चलेगा। इससे पहले टोटल पाँच सौ प्रश्न हो चुका है और इसका पीडीएफ भी टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया गया है। अगर आप लोगों ने डाउनलोड नहीं किया है तो जाइए टेलीग्राम चैनल पर जाकर इस पीडीएफ को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आज का प्रश्न है, चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? इसका सही जवाब हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य का। चाणक्य जो है ये चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री था। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, आयुर्वेद का जनक किसे कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। सही जवाब है चरक। चरक को आयुर्वेद का जनक माना जाता है और चरक जो है ये कनिष्क के समकालीन थे, ये भी ध्यान में रखना है। आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि चरक किसके दरबार में रहते थे या किसके समकालीन थे, तो कनिष्क के समकालीन थे, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, किस यूनानी इतिहासकार को इतिहास का जनक कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसका सही जवाब है हेरोडोटस को। हेरोडोटस एक यूनानी इतिहासकार था और इसे इतिहास का जनक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सातवाहनों के अधिकतर सिक्के किस धातु के मिले हैं? इसका सही जवाब है सातवाहनों के अधिकतर सिक्के शीशे के मिले हैं। सातवाहन वंश की स्थापना पूछे तो सिमुक ने की थी। सातवाहन की राजधानी कहाँ थी? तो प्रतिष्ठान थी, ये भी ध्यान में रखना है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एलिफेंटा में चट्टान काटकर बनाए गए प्रसिद्ध मंदिर संबंधित है, ये किससे संबंधित है? तो राष्ट्रकूट से संबंधित है। अगर आपसे पूछे कि राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था तो दंती दुर्ग था, ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अद्वैत सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? इसका सही जवाब है श्री शंकराचार्य। श्री शंकराचार्य अद्वैत सिद्धांत के प्रतिपादक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अजंता एलोरा की गुफा कहाँ स्थित है? इसका सही जवाब है महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में अजंता एलोरा की गुफा स्थित है और इन्हें वर्ष उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में विश्व धरोहर स्थल में शामिल किया गया है। ये आपसे एग्जाम में पूछ सकता है, ध्यान रखना है कि अजंता एलोरा गुफा को किस वर्ष विश्व धरोहर स्थल में शामिल किया, तो उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीजापुर का गोल गुंबज मकबरा किससे संबंधित है? इसका सही जवाब है मोहम्मद आदिल शाह से। मोहम्मद आदिल शाह से संबंधित है बीजापुर का गोल गुंबज मकबरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपनिषद का फारसी में अनुवाद किसके शासनकाल में हुआ? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सही जवाब है शाहजहां के शासनकाल में।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बाबर ने प्रथम बार पश्चिम में कहाँ से होकर भारत में प्रवेश किया था? इसका सही जवाब है पंजाब से होकर। मुगल वंश की स्थापना पूछे तो बाबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किसके वायसराय काल में रॉलेट एक्ट पारित हुआ था? इसका सही जवाब है लॉर्ड चेम्सफोर्ड के शासनकाल में रॉलेट एक्ट पारित हुआ था। रॉलेट एक्ट कब लागू हुआ था? 19 मार्च 1919 को, डेट को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ अंठावन ईस्वी में भारत के प्रथम वायसराय एवं अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? इसका सही जवाब है लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ अंठावन ईस्वी में भारत के प्रथम वायसराय एवं अंतिम गवर्नर जनरल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मुगलों से लड़ने वाले सिख गुरु कौन थे? सही जवाब है गुरु गोविंद सिंह। गुरु गोविंद सिंह सिखों के दसवें गुरु थे एवं अंतिम गुरु थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, माहेश्वर किस मराठा रानी की राजधानी थी? सही जवाब है अहिल्याबाई होलकर। अहिल्याबाई होलकर की राजधानी थी माहेश्वर, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजी शिक्षा प्रणाली की शुरुआत किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में प्रारंभ हुई? इसका सही जवाब है लॉर्ड विलियम बेंटिंक। ध्यान रखना है, लॉर्ड विलियम बेंटिंक के शासनकाल में अंग्रेजी शिक्षा प्रणाली की शुरुआत हुआ था, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह हुआ उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? सही जवाब है लॉर्ड कैनिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धन निष्कासन का विरोध किसने किया था? तो दादा भाई नौरोजी ने धन निष्कासन का विरोध किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के बाद मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को निर्वासित किया गया। कहाँ से निर्वासित किया? तो रंगून में निर्वासित किया गया था, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब पारित हुआ? इसका सही जवाब है वर्ष अठारह सौ छप्पन ईस्वी में। यह प्रश्न आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीवीआई है। अगर आपसे पूछे कि किसके शासनकाल में पारित हुआ था, तो लॉर्ड कैनिंग के समय में हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? इसका सही जवाब है स्वामी विवेकानंद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? इसका सही जवाब है सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत का लौह पुरुष कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ किया गया? इसका सही जवाब है 1942 ईस्वी में भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ किया गया और इसी आंदोलन में महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जालियांवाला बाग नरसंहार के लिए उत्तरदायी माइकल ओडायर को किसने मारा था? इसका सही जवाब है उधम सिंह ने मारा था। जालियांवाला बाग नरसंहार कब हुआ था? 13 अप्रैल 1919 ईस्वी को हुआ था। डेट को ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महात्मा गांधी ने किस आंदोलन में मार्च 1919 में धरना पर बैठे थे? तो याद रखना है रॉलेट एक्ट के विरुद्ध धरना पर बैठे थे 1919 में। आज के सेशन का आखिरी प्रश्न है, सेशन अच्छा लगा तो प्लीज सभी लोग सेशन को लाइक करेंगे।